हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter 14 में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्थल के आधार पर पादप अनुक्रमण के प्रकार। देखिए, इसके पहले हमने प्रीवियस वीडियो में आपको जो जो उत्पत्ति और विकास के आधार पर यानी ओरिजिन और डेवलपमेंट के आधार पर अनुक्रमण पांच प्रकार के होते थे, उसको हमने प्रीवियस वीडियो में करा दिया था। यदि अभी तक आपने नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। देखिए, यदि स्थल के आधार पर हम पादप अनुक्रमण या प्लांट सक्सेशन की बात करें तो ये मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला है जलक्रमक या इसको हम इंग्लिश में हाइड्रोसियर भी कहते हैं, वहीं दूसरा है मरुक्रमक। आज की इस वीडियो में हम जलक्रमक के बारे में देखेंगे, किस प्रकार से जलक्रमक में अनुक्रमण स्टार्ट होता है और चरम समुदाय तक संपन्न होता है। तो यदि हम जलक्रमक की बात करें या हाइड्रोसियर की बात करते हैं तो सबसे पहली बात तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि जलक्रमक यानी यहाँ पे जो अनुक्रमण होगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा, जल से प्रारंभ होता है। तो देखिए, यह अनुक्रमण प्रायः जलकायों से प्रारंभ होता है, जैसे तालाब, झील, झरने आदि, जलाशय आदि भी हो सकते हैं। और ऐसे जलकायों का जो मध्य भाग होता है वो प्रारंभ में क्या होता है, गहरा होता है तथा किनारों की ओर क्रमशः जो है उथला होता जाता है। और ऐसे स्थलों में जलक्रमक कई अवस्थाओं में पूर्ण होता है। और यह जलक्रमक की जो प्रक्रिया होती है यह कई स्टेप में संपन्न होती है। और जो जलक्रमक होता है बेसिकली इसमें क्या होता है कि कोई भी जो जलक्रमक की अवस्था है वो मध्य भाग से प्रारंभ होती है और मध्य भाग में क्या होता है, जल जो है ज्यादा गहरा होता है और उसके बाद जैसे जैसे किनारे की ओर आते चलते हैं जल जो है उथला होता जाता है, यानी गहराई में कमी आती जाती है। अब इस जलक्रमक की कई सारी अवस्थाएं देखिए, इसमें पहली अवस्था है पादप प्लवक अवस्था, इसको हम इंग्लिश में फाइटोप्लैंक्टन स्टेज भी कहते हैं। तो देखिए, पादप प्लवक अवस्था में क्या होता है कि यह अवस्था जो है पुरोगामी प्रकार की होती है, यानी पुरातन में क्या कहते थे इसको, पुरोगामी कहते थे। और इसमें कुछ नील हरित शैवाल यानी जिसको हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहते हैं, इसको शॉर्टकट में हम बीजीए भी कहते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी। इसके अलावा इसमें ग्रीन एल्गी यानी हरे शैवालों को तथा छोटे छोटे डायटम्स को, इसके अलावा बैक्टीरिया या कुछ जीवाणुओं को आदि इसके अंतर्गत आते हैं। यानी पादप प्लवक अवस्था में मुख्य रूप से कौन कौन से आते हैं, नील हरित शैवाल या ब्लू ग्रीन एल्गी, इसके अलावा ग्रीन शैवाल या ग्रीन एल्गी तथा साथ ही साथ डायटम्स व बैक्टीरिया भी इस पादप प्लवक अवस्था या फाइटोप्लैंक्टन स्टेज के अंतर्गत आते हैं। और यह जीव जो हैं तालाब के मध्य भाग में उपस्थित होते हैं और निवेशित हो जाते हैं तथा साथ ही साथ कुछ समय तक वृद्धि करते रहते हैं। और वृद्धि जो है इनमें एक लिमिट में होती है, यानी एक निश्चित समय तक वृद्धि होती है, इसके बाद इनकी वृद्धि जो है रुक जाती है। और इनके बाद दूसरी अवस्था स्टार्ट हो जाती है जिसको हम निमग्न अवस्था भी कहते हैं या इसको हम इंग्लिश में सबमर्ज्ड स्टेज भी कहते हैं। सबमर्ज्ड यानी निमग्न का मतलब ही होता है कि ऐसे पौधे जो पूर्ण रूप से पानी के पानी के नीचे रहते हैं और, और स्वतंत्र रूप से तैरते रहते हैं।
तो देखिए, निमग्न अवस्था में क्या होता है कि पहले से वृद्धि कर रहे फाइटोप्लैंक्टन्स की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है तथा आसपास से वर्षा द्वारा लाई हुई मिट्टी व रेत के कारण जो तालाब की गहराई होती है उसमें भी धीरे धीरे कमी आती जाती है। और इस प्रकार से बढ़े कीचड़ में जड़युक्त निमग्न पौधे जो होते हैं जैसे हाइड्रिला, बैलिसनेरिया, इसके अलावा आदि पौधे जो हैं ये सभी के सभी वृद्धि करने लगते हैं। और इनके साथ साथ में कुछ शैवाल यानी कुछ एल्गी जैसे कारा, इसके अलावा आदि एल्गी जो हैं पाए जाते हैं जो कि पौधे की वृद्धि और मृत्यु के साथ माध्यम में अतिरिक्त पदार्थों को बढ़ाते हैं। तो इस निमग्न अवस्था में क्या होता है कि पूरे के पूरे जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं यानी जो पादप प्लवक अवस्था के अंतर्गत आने वाले जो भी जीव थे जैसे नील हरित शैवाल, हरे शैवाल, डायटम्स और बैक्टीरिया, इनकी मृत्यु होने लगती है। और इनकी मृत्यु होने के पश्चात जो है ये चूंकि सड़े गले पदार्थ के रूप में बन करके मिट्टी में ही या हम कह सकते हैं जल के नीचे ही उपस्थित रहते हैं। और इसके अलावा यदि वर्षा के द्वारा क्या होता है कि जो मिट्टी व रेत लाया जाता है जिसके कारण से तालाब की गहराई में धीरे धीरे कमी आती जाती है। और इस प्रकार से कीचड़ में जड़ युक्त निमग्न पौधे भी कुछ उत्पन्न होने लगते हैं जैसे हाइड्रिला, वेलिसनेरिया आदि, ये सभी के सभी निमग्न पौधे होते हैं। जैसे ही फाइटोप्लैंक्टन अवस्था के अंतर्गत जो जीव आते हैं इनकी यदि मृत्यु हो जाती है, वैसे ही निमग्न पौधों का उगना या हम निमग्न पौधों को कह सकते हैं निमग्न पौधों का निकलना जो है प्रारंभ हो जाता है। अब जैसे ही निमग्न पौधे निकलने लगते हैं यहाँ पे इनकी गहराई में क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और जो फाइटोप्लैंक्टन्स की चूंकि मृत्यु हो जाती है जिस कारण से ये भी क्या बने रहते हैं, ये भी जड़ के नीचे जो है, ये भी पानी के नीचे जो है स्थिर बने रहते हैं, जिस कारण से इसकी गहराई में धीरे धीरे कमी आती जाती है। और इसके साथ ही साथ कुछ शैवाल जो होते हैं जैसे कारा हो गया, इनकी भी इनकी भी वृद्धि होती जाती है और इनकी भी जब मृत्यु होती है तो धीरे धीरे और गहराई में कमी आती है, जिसके कारण माध्यम में अतिरिक्त पदार्थ भी बढ़ता जाता है। क्योंकि जो सड़े गले पदार्थ मृत हो गए हैं वो भी पानी के अंदर रहते हैं, जिस कारण से पानी का स्तर और भी कम होने लगता है और दलदली कीचड़ में अन्य पौधे भी उत्पन्न होने लगते हैं। और धीरे धीरे ये दूसरी अवस्था जो निमग्न अवस्था ये भी खत्म होने लगती है, यानी ये भी अवस्था जो है मृत्यु की ओर जाने लगती है। और इसके बाद तीसरी अवस्था प्रारंभ हो जाती है। इस तीसरी अवस्था को हम बोलते हैं प्लावन अवस्था। क्या बोलते हैं इसको हम? प्लावन अवस्था कहते हैं। अब इस अवस्था में क्या होता है कि जलाशय की गहराई जो है छिछली होने पर ऐसे पौधे वृद्धि करने लगते हैं। इसके अतिरिक्त जड़ युक्त प्लावी पौधे जैसे नीलम्बो, निम्फिया, ट्रापा आदि जो है वृद्धि करने लगते हैं। अब जैसे ही निमग्न पौधे भी धीरे धीरे समाप्त होने लगते हैं, इस निमग्न पौधों के समाप्त होते ही जो जल में पाए जाने वाले प्लावन अवस्था के अंतर्गत आने वाले जो पौधे होते हैं, जैसे नीलम्बो हो गया, जिसको कि हम कमल कहते हैं, कमल का ही वैज्ञानिक नाम होता है नीलम्बो न्यूसीफेरा गाल्टन। तो जो नीलम्बो होता है या कमल, इसको हम क्या कह सकते हैं कि इनका आधा भाग जो है पानी में धंसा रहता है और मुख्य रूप से इनकी जो जड़ें होती है वो कीचड़ में धंसी रहती है, लेकिन इनका जो ऊपरी भाग होता है जैसे पत्ती हो गया, इसके फूल वगैरह, ये पानी की सतह पर तैरते रहते हैं। अब चूंकि पत्तियों में क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, तो जिस कारण से इनका जो ऊपरी भाग होता है इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी संपन्न होती है। और मुख्य रूप से इन पौधों की अधिकता के कारण क्या होने लगता है कि जो निमग्न पौधे होते हैं उनको समुचित प्रकाश नहीं मिल पाता है। अब जैसे जैसे प्लावन अवस्था के जो पेड़ हैं इनकी जब वृद्धि हो जाएगी तो चूंकि जल के नीचे वाले जो पौधे हैं जैसे हाइड्रिला बाइलिसनेरिया वगैरह, इनको जितना प्रकाश चाहिए यानी आवश्यकता के अनुरूप प्रकाश इनको नहीं मिल पाता, जिस कारण से प्रकाश संश्लेषण में उनमें व्यवधान उत्पन्न होने लगता है और उनकी भी धीरे धीरे मृत्यु होने लगती है। और इस प्रकार से कीचड़ धीरे धीरे वहां पे तालाब में धीरे धीरे कीचड़ वाली स्टेज आ जाती है और खाद्य और कीचड़ यहाँ पे अधिक बन जाता है, जिसके कारण जलाशय की गहराई जो है और धीरे धीरे कम होती चली जाती है। अब इसके बाद एक चौथी अवस्था आती है जिसको हम बोलते हैं रीड स्वयं अवस्था। इस रीड स्वयं अवस्था को देखिए हम एम्फीबियस अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत जो भी पौधे आते हैं बेसिकली ये ऐसे पौधे होते हैं जिनका, जिनके शरीर का आधा भाग जो है पानी के अंदर रहता है और बाकी भाग जो है पानी के ऊपर रहता है, हवा में रहता है। जैसे टाइफा हो गया, सेनिटे टाइफा, इसके अलावा सैजिटेरिया, ये सभी के सभी जो हैं एम्फीबियस प्लांट कहलाते हैं, जो कि मुख्य रूप से इनकी वृद्धि करने लगते हैं यहाँ पे। और ये पौधे भी जल को वाष्पोत्सर्जन द्वारा उड़ाते रहते हैं, जिसके फलस्वरूप पानी, पानी की क्या हो जाती है, जलाशय में कमी हो जाती है और जिससे छिछली भूमि जैसी अवस्था आ जाती है। और अब ये एम्फीबियन पौधे इस अवस्था में वृद्धि नहीं कर पाते हैं। अब देखिए क्या होता है कि जब चूंकि प्लावन अवस्था की मृत्यु के पश्चात यहाँ पे रीड स्वयं अवस्था आ जाती है, जिसमें क्या होता है एम्फीबियस प्लांट जो होते हैं जैसे टाइफा और सैजिटेरिया, ये पौधे वृद्धि करने लगते हैं। इनके वृद्धि के साथ साथ क्या होता है, चूंकि इनका ऊपरी भाग जो है पत्तियों के द्वारा चूंकि पौधे अधिक मात्रा में वाष्पोत्सर्जन यानी ट्रांसपिरेशन के थ्रू पानी का, पानी को बाहर उड़ा देते हैं, जिस कारण से जल की धीरे धीरे और हानि होती चली जाती है। तो जब जल की धीरे धीरे जलाशय में कमी होती जाएगी तो पानी की भी चूंकि पूरी तरह से कमी होती जाएगी धीरे धीरे, और ऐसे में फिर कीचड़ वाली अवस्था जो है धीरे धीरे और वृद्धि करने लगती है और कीचड़ वाली अवस्था जो है आ जाती है छिछली भूमि पर। अब ये एम्फीबियस पौधे भी इस अवस्था में वृद्धि नहीं कर पाते हैं और जब कीचड़ वाली अवस्था आती है तो ऐसी अवस्था में फिर जो एम्फीबियस प्लांट होते हैं इनकी जो मृत्यु है वो भी धीरे धीरे होने लगती है, क्योंकि ये भी आगे वृद्धि नहीं कर पाते हैं।
अब इसके बाद पांचवी अवस्था स्टार्ट हो जाती है, जिसको हम सेज मिडो अवस्था कहते हैं। इस सेड मिजो स्टेज में क्या होता है कि जालीनुमा वनस्पति जैसे ग्रामीणी कुल के पौधे इत्यादि वृद्धि करने लगते हैं। क्योंकि ग्रामीणी कुल जो है, ग्रामीणी कुल भी बहुत बड़ा कुल होता है। इस फैमिली के अंतर्गत बेसिकली जो ओराइजा सटाइवा यानी चावल होता है, चावल, इसके अलावा ट्रिटिकम एस्टिवम यानी गेहूं जो है मुख्य रूप से ग्रेमिनी कुल के अंतर्गत आते हैं। तो मुख्य रूप से कीचड़ वाले स्थानों में ग्रेमिनी कुल के पौधे ही अधिकतर वृद्धि करने लगते हैं। और चूंकि ग्रेमिनी कुल के जो पौधे होते हैं ये एक जालीनुमा वनस्पति के रूप में दिखाई देते हैं, तो इस अवस्था में जालीनुमा वनस्पति जैसे ग्रेमिनी कुल के पौधे जो हैं ये वृद्धि करने लगते हैं और अब भूमि जो है लगातार धीरे धीरे शुष्क होने लगती है और अब दलदली वनस्पति के लायक अवस्था भी नहीं रहती है तथा वे धीरे धीरे नष्ट होने लगते हैं एवं वहां पर दूसरे प्रकार के स्थलीय पौधों की वृद्धि भी होने लगती है। अब जैसे जैसे हम तालाब या जलाशयों के किनारे जाएंगे वहां पे क्या होता है कि शुष्क भूमि वाली अवस्था आने लगती है। अब इस शुष्क भूमि वाली अवस्था में क्या होता है कि सेज मीडो अवस्था स्टार्ट हो जाती है, जिसमें ग्रेमिनी कुल के पौधे जो हैं ये वृद्धि करने लगते हैं और एक जालनुमा जो वनस्पति होती है उसके अंतर्गत उसी तरह की संरचना जो है प्रदर्शित करते हैं और भूमि लगातार धीरे धीरे शुष्क हो जाती है तथा धीरे धीरे अब इसके पहले वाली अवस्था के यानी रीड स्वयं अवस्था वाले जो पौधे हैं ये पूरी तरह से नष्ट होने लगते हैं और ये भी सड़ करके उसी जलाशय के अंदर जो है रहते हैं, जिस कारण से इनकी गहराई में और धीरे धीरे कमी आती है, जिस कारण से भूमि जो है धीरे धीरे शुष्क होती चली जाती है। और इसके अलावा कुछ स्थलीय पौधे भी वृद्धि करने लगते हैं इस अवस्था में। इसके बाद छठी अवस्था आती है जिसको हम बोलते हैं वुडलैंड स्टेज। तो वुडलैंड अवस्था में क्या होता है कि उपर्युक्त अवस्था के बाद लगभग शुष्क भूमि का निर्माण होने लगता है, जिस पर झाड़ियां आदि पौधे भी वृद्धि करने लगते हैं। और जैसे वुडलैंड अवस्था आती है, इसमें जो सेज मीडो अवस्था वाले जो पूरे के पूरे जीव है, जीव या हम कह सकते हैं पूरे के पूरे जो जीवित ग्रेमिनी कुल के जो पौधे हैं या वनस्पतियां हैं, ये धीरे धीरे क्या करने लगते हैं, इनकी जगह पे कुछ छोटे छोटे जो है वृक्ष जो है ये उत्पन्न होने लगते हैं और इसके अलावा झाड़ियां भी यहाँ पे वृद्धि करने लगती है, जिस कारण से क्या होता है कि सूक्ष्म जीवों का संवर्धन जो है वो भी कार्बनिक माध्यम में होने लगता है, क्योंकि शुष्क भूमि में ही जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनका प्रवर्धन किया जाता है अच्छे से, जिसके कारण जो है भूमि का खनिजीकरण भी होने लगता है और इस प्रकार से भूमि की उर्वरा शक्ति में भी धीरे धीरे वृद्धि होती चली जाती है। और इसके बाद एक आखिरी अवस्था आती है जिसको हम बोलते हैं वन अवस्था। इस वन अवस्था में या फॉरेस्ट स्टेज में क्या होता है कि यह चरम अवस्था होती है, यानी यह सबसे अंतिम अवस्था होती है, जिसमें क्या होता है कि बड़े बड़े वृक्ष भी उगने लगते हैं, जैसे अलमस, एसर, क्वेरसस आदि पौधे जो हैं, इस प्रकार के पौधे जलाशय के स्थान पर धीरे धीरे जो है क्रमशः वन बन जाता है।
तो इन पूरी अवस्था में क्या होता है, चूँकि जलक्रमक का मतलब है कि कोई भी जो अनुक्रमण है बेसिकली प्लांट सक्सेशन है, वो जलक्रमक का मतलब है कि जल से स्टार्ट होगा और धीरे धीरे जो है जल के किनारे पहुँचते पहुँचते जो है जलक्रमक धीरे धीरे विकसित होगा और एक वन के रूप में निर्माण कर लेगा। यहाँ पे अब आप डायग्राम के थ्रू समझेंगे कि किस प्रकार से फाइटोप्लैंक्टन स्टेज से लेकर के जो फॉरेस्ट स्टेज होती है वहाँ तक किस प्रकार से अनुक्रमण की अवस्था जो है संपन्न होती है। तो इस डायग्राम में देखिए सबसे पहले क्या है, यहाँ पे यदि हम किसी भी जलाशय की बात करें तो सबसे नीचे क्या होता है कि जैसा कि हमने सबसे पहले ही बताया कि सबसे नीचे जो है मध्य भाग में क्या होते हैं, फाइटोप्लैंक्टन स्टेज आती है। इस फाइटोप्लैंक्टन स्टेज में क्या होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इस फाइटोप्लैंक्टन स्टेज को हम पादप प्लवक अवस्था भी हिंदी में कहते हैं। तो फाइटोप्लैंक्टन स्टेज जैसे ही प्रारंभ होती है, इसमें छोटे-छोटे जीव रहते हैं या छोटे-छोटे वनस्पति जीव रहते हैं। अब इन छोटे-छोटे वनस्पति जीवों में क्या होता है, धीरे-धीरे जो है इनकी मृत्यु होने लगती है। ये एक निश्चित अवस्था तक वृद्धि करते हैं, उसके बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। तो जैसे ही इनकी मृत्यु हो जाएगी, मृत्यु के बाद भी ये जलाशय के अंदर बने रहते हैं और जलाशय का स्थान धीरे-धीरे घेरते जाते हैं, जिस कारण से जलाशय में धीरे-धीरे कमी आती जाती है। अब इस फाइटोप्लैंक्टन इसके स्टेज के बाद जो दूसरी अवस्था होती है, जिसको हम सबमर्ज स्टेज बोलते हैं। अब जब धीरे-धीरे फाइटोप्लैंक्टन स्टेज के जीव यहाँ पे आप देख सकते हो जब खत्म हो जाएँगे, तो इसके बाद कुछ बड़े-बड़े वनस्पति जीव जैसे कि सबमर्ज्ड प्लांट, जिसके अंतर्गत हमने आपको बताया कि नीलम्बो और कई सारे निम्फिया वगैरह पेड़ आते हैं, इनकी जो है वृद्धि होने लगती है। जो हाइड्रिला वगैरह होते हैं ये आने लगते हैं। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं हाइड्रिला का डायग्राम बना हुआ है। तो हाइड्रिला और बेलिसनेरिया जैसे जीव जो है यहाँ पे उत्पन्न होने लगते हैं। अब जैसे ही हाइड्रा, हाइड, जैसे ही यहाँ पे हाइड्रिला और बेलिसनेरिया जैसे जीव धीरे धीरे जब नष्ट होने लगते हैं, क्यों नष्ट होने लगते हैं? क्योंकि अगली अवस्था जो होती है, जो रूटेड फ्लोटिंग स्टेज होती है, इसमें क्या होता है कि ऐसे पौधे वृद्धि करने लगते हैं जो जिनका की, जिनकी पत्तियाँ जो होती है बेसिकली ट्रांसपीरेशन के थ्रू पानी को उत्सर्जित करने लगती हैं, जिसके कारण क्या होता है कि ये नीचे वाली अवस्थाओं को एक्स्ट्रा प्रकाश यहाँ पे नहीं मिल पाता, जिस कारण से ये भी धीरे-धीरे नष्ट होने लगते हैं। और सबमर्ज्ड स्टेज के अंतर्गत आने वाले जो भी वनस्पति जीव हैं ये भी धीरे-धीरे नष्ट होते जाते हैं और इनकी भी मृत्यु हो जाती है। अब जब इनकी मृत्यु हो जाएगी तो ये भी सड़े गल करके ये जलाशय के अंदर ही बने रहते हैं और वृद्धि में क्या करते हैं, जलाशय की गहराई को धीरे-धीरे क्रमशः कम करते जाते हैं। अब इसके बाद जो, जो चौथी अवस्था आती है इसको हम बोलते हैं रीड स्वैम्प स्टेज। इसमें क्या होता है कि इसको जो है हम एम्फीबियन स्टेज भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें आधा प्लांट जो है इसमें पानी में रहता है और आधा प्लांट जो है पानी के ऊपर हवा में रहता है, जिस कारण से क्या होता है कि इनको वाष्पोत्सर्जन जो है अतिरिक्त मात्रा में करते हैं और प्रकाश भी ज्यादा मात्रा में घेर लेते हैं, जिस कारण से नीचे वाले पौधों को प्रकाश संश्लेषण जो है इनकी क्रिया अच्छे से संपन्न नहीं हो पाती है, क्योंकि सनलाइट जो है इनको नहीं मिल पाता। और इस अवस्था में क्या होता है कि धीरे-धीरे जो है तीसरी अवस्था जो रूटेड फ्लोटिंग स्टेज है ये भी धीरे-धीरे खत्म होने लगती है और अगली अवस्था रीड स्वैम्प स्टेज में क्या होने लगते हैं, पौधे धीरे-धीरे वृद्धि करने लगते हैं।
अब इसके बाद जो अगली अवस्था आती है जिसको कि हम सेड में सेज मीडो स्टेज कहते हैं। इस सेज में मीडो स्टेज में क्या होता है कि छोटे छोटे वनस्पति जैसे जीव, जालीनुमा संरचना वाले जीव जैसे ग्रामीणी कुल के पौधे, गेहूं या चावल जो है इस अवस्था में उत्पन्न हो सकते हैं। तो ऐसी अवस्था को हम क्या कहते हैं, सेज मीडो स्टेज कहते हैं। और जैसे जैसे जलाशय जो है और उथला होता जाता है वैसे वैसे शुष्क भूमि का निर्माण होता चला जाता है। और जैसे ही शुष्क भूमि स्टार्ट होती है वैसे ही छोटे छोटे पौधे और झाड़ियों का निर्माण होने लगता है, जिसको हम वुडलैंड स्टेज कहते हैं। वुडलैंड स्टेज के अंतर्गत झाड़ियां और छोटे वृक्षों का निर्माण भी होने लगता है। और इसके बाद जो है अंत में जाकर के जो चरम समुदाय होता है, जिसको हम क्लाइमैक्स स्टेज या क्लाइमैक्स कम्युनिटी भी कहते हैं, इसमें क्या होता है कि धीरे धीरे जो है बड़े बड़े वृक्ष जो है उत्पन्न होने लगते हैं। तो इस प्रकार जलाशय में या हम कह सकते हैं किसी भी तालाब परितंत्र में या तालाब के इकोसिस्टम में यदि हम बात करें तो जो जलक्रमक होती है इसकी कई सारी अवस्थाएं संपन्न होती है। और जो जलक्रमक होता है यह सात अवस्थाओं में संपन्न होता है, जिसमें पहली अवस्था होती है पादप प्लवक अवस्था, दूसरी होती है निमग्न अवस्था या सबमर्ज्ड स्टेज, तीसरी अवस्था होती है प्लावन अवस्था या फ्लोटिंग स्टेज होती है, चौथी अवस्था होती है रीड स्वैम्प स्टेज, पांचवी अवस्था होती है सेज मीडो स्टेज, छठी अवस्था होती है वुडलैंड स्टेज और सातवीं अवस्था होती है क्लाइमेक्स स्टेज या फॉरेस्ट स्टेज भी इसको हम कहते हैं। तो इस प्रकार से सातों अवस्थाओं में क्रमशः जलाशय में जो अनुक्रमण की प्रक्रिया होती है ये धीरे धीरे क्रमशः स्टार्ट होती है और अंत में जाकर के एक वन का रूप धारण कर लेती है। और यहाँ पे हम ये भी कह सकते हैं कि जैसा कि अनुक्रमण की परिभाषा है कि क्रमिक रूप से धीरे धीरे विकास होना जीवित जीवों का या वनस्पति जीवों का धीरे धीरे क्रमशः विकास होने लगता है। अब चूंकि जल में क्रमशः धीरे धीरे जीवों का विकास होता है, इस प्रकार के अनुक्रमण को हम जलक्रमक कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।